तो दोस्तों आज 8 अप्रैल 2023 बात करेंगे इस Video पे पांच ऐसे इंपॉर्टेंट कंपनी की शेयर के ऊपर जिसके अंदर लोग अक्सर DIVIDEND पर्पस इन्वेस्ट करते हैं। अब देखिए कुछ साल में आपको रिटर्न मिले ना मिले बट DIVIDEND तो पक्का आपको मिल ही जाएगा। साल में इस टाइप की शेयर हमेशा तीन से चार बार एवरेज वाइज DIVIDEND देते हैं अपने शेयर होल्डर को। अब चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के एक एक करके शेयर्स का नाम जानेंगे, ये सारे कंपनी की शेयर का DIVIDEND यील्ड कितना है और उसके साथ साथ ये शेयर्स के बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पे हम डिस्कशन करेंगे आगे Video पे। तो पांचवें कंपनी का नाम है दोस्तों हमारे लिस्ट पे REC limited. REC limited basically एक सरकारी कंपनी है जो कि लास्ट डे थर्सडे के दिन क्लोजिंग दिया था, करीब करीब एक परसेंट ऊपर जाके। एक महीने की रिटर्न्स की बात करें तो आप देख सकते हो लगभग पाँच से छः परसेंट डाउन है। छः महीने की बात करें सत्ताईस परसेंट का रिटर्न, तो आप समझ सकते हो एक तो काफ़ी अच्छा DIVIDEND, उसके ऊपर सत्ताईस परसेंट का रिटर्न लास्ट छः महीने के अंदर। एक साल की बात करें एटीन परसेंट का रिटर्न, पाँच साल की बात करें तो च-, लगभग चौबीस परसेंट का रिटर्न। जो चीज़ मैं आपको शुरू में बोल रहा था कि इस टाइप की शेयर आपको साल में कुछ रि-, अ, यहाँ पे रिटर्न दे या ना दे, DIVIDEND आपको पक्का दे देगा। मैक्सिमम रिटर्न की अगर हम बात करें तो आप देख ही सकते हो पीएसयू stock होने के नाते बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल, उसके साथ साथ काफ़ी स्लो मूविंग। बट इसका DIVIDEND यील्ड अगर आप चेक करोगे तो करीब करीब दस परसेंट के आसपास, दस से थोड़ा सा नीचे nine point nine seven percent के आसपास आपको दिख जाएगा। पी रेशियो बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यू, लगभग तीन के आसपास इसका पी रेशियो है। मार्केट कैप वाइज बात करें बेसिकली एक mid cap small, sorry mid cap large cap segment की कंपनी है। अब देखिए यहाँ पे कोई भी शेयर में मैं आपको डायरेक्टली इन्वेस्ट करने का रिकमेंड नहीं दे रहा हूँ, बट हाँ आपका अगर DIVIDEND पर्पस है तो ये सारे शेयर को आप अपने वॉच लिस्ट में जरूर ऐड कर सकते हो। तो सबसे पहले कंपनी का नाम है दोस्तों हमारे लिस्ट में आरईसी लिमिटेड। अब दूसरे शेयर पे चलेंगे। दूसरे शेयर दोस्तों हमारे लिस्ट में है कोल इंडिया लिमिटेड। ये भी एक सरकारी कंपनी है क्योंकि ज़्यादातर हमने देखा सरकारी कंपनी DIVIDEND काफ़ी बढ़िया देता है। कोल इंडिया की अगर हम बात करें लास्ट डे ऑलमोस्ट zero point four zero percent down में क्लोजिंग दिया। एक महीने की बात करें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करते हुए, अ, देखने को मिला, बट छः महीने की बात करें ऐसा कोई बहुत बड़ा गिरावट देखने को नहीं मिला, बट साल पे बारह से तेरह परसेंट का रिटर्न भी कमा के दिया, जो कि बहुत बड़ी बात है। पाँच साल की बात करें तो बीच में हमने देखा था लॉकडाउन के समय ये शेयर गिरते गिरते बहुत नीचे तक पहुंच गया था, इवन एक सौ दस ग्यारह के आसपास। उसके बाद से बात करें शेयर में काफ़ी अच्छा बाउंस बैक देखने को मिला। नेक्स्ट, अ, मतलब लास्ट डेढ़ दो साल पे शेयर करीब करीब सौ परसेंट के आसपास रिटर्न दिया था। और कोल इंडिया की अगर हम बात करें DIVIDEND यील्ड ऑलमोस्ट साढ़े दस परसेंट का आसपास है। पी रेशियो की अगर हम बात करें बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यू साढ़े चार के आसपास। मार्केट कैप वाइज एक बहुत बड़ी कंपनी है जिसका मार्केट कैप लगभग one point three seven lakh crore के आसपास। तो ओवरऑल अगर हम बात करें तो देखिए आज की डेट में कोल का डिमांड बहुत ज़्यादा है, तो जिस वजह से शेयर प्राइस के अंदर भी लगातार तेज़ी देखने को मिला। कोल इंडिया में इन्वेस्ट करने का एक फ़ायदा ये भी है कि कंपनी के पास देखिए जो डेट है वो एकदम जीरो, मतलब कंपनी एकदम डेट फ्री कंपनी है। अब देखिए सरकारी कंपनी होने के नाते ये भी एक बहुत बड़ा फ़ायदा है कि कंपनी को कोई भी डेट वगैरह नहीं है, मतलब कर्जा मुक्त कंपनी, कैश कंपनी के पास ठीक ठाक अवेलेबल है। उसके साथ साथ कंपनी का सेल्स ग्रोथ की बात करें या आरओसी की बात करें या आरओई की बात करें या प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें तो आप देख सकते हो काफ़ी शानदार आपको देखने को मिल जाएगा। यानी ओवरऑल अगर हम बात करें दोस्तों कंपनी अच्छी कंपनी है, बट हाँ इस टाइप की शेयर हमेशा DIVIDEND पर्पस ही लोग इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि कंपनी हो सकता है कि लास्ट एक डेढ़ साल में अच्छा रिटर्न दे दिया अस्सी सौ परसेंट के आसपास, बट इसके पहले की अगर हम बात करें रिटर्न्स का प्रोफाइल अगर आप देखोगे तो आप देख सकते हो एक टाइम पे जब लिस्ट हुआ था 2010-11 पे आप देखिए उसके बाद से चार सौ रुपये से शेयर गिरते गिरते सीधा सौ रुपये के आसपास पहुंच गया था। उसके बाद अभी धीरे धीरे शेयर में बाउंस बैक देखने को मिला। तो जिस वजह से रिटर्न्स मिले ना मिले आपको DIVIDEND काफ़ी अच्छा खासा मिल जाएगा। बहुत जल्दी हो सकता है इस बार कंपनी DIVIDEND भी घोषित कर सकता है अपने शेयर होल्डर के लिए। अब बात करेंगे दोस्तों तीसरा कंपनी। तीसरा कंपनी का नाम है हमारे लिस्ट में, ये भी एक पीएसयू कंपनी है, मतलब government company, Indian Oil Corporation Limited. तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड का एक शेयर आपको सतहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे में मिल जाएगा। लास्ट डे शेयर में थोड़ा बहुत हमें रिकवरी देखने को मिला। एक महीने की बात करें फ्लैट, कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं। छः महीने की बात करें पंद्रह परसेंट का रिटर्न, मतलब एक तो अच्छा DIVIDEND, उसके ऊपर लास्ट छः महीने पे फिफ्टीन परसेंट का रिटर्न भी मिला यहाँ पे शेयर होल्डर को। एक साल की बात करें साढ़े नौ परसेंट डाउन है। पाँच साल की बात करें उनतीस परसेंट के आसपास डाउन। मैक्सिमम रिटर्न की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो क्योंकि पीएसयू stock है ऑफकोर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्लो मूविंग, उसके साथ साथ देखिए बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे वॉलेटाइल का भी ऊपर एकदम पहुंच गया था डेढ़ सौ के आसपास, उसके बाद देखिए फिर से करेक्शन हुआ, फिर देखिए आज की डेट में धीरे धीरे बाउंस बैक देखने को मिला। तो आईओसी की बात करें इसका जो DIVIDEND यील्ड है कोल इंडिया से थोड़ा सा बेटर है, ऑलमोस्ट सिमिलर बट थोड़ा सा बेटर 10.80 के आसपास। जहाँ पे कोल इंडिया का कितना था एक बार मैं आपको दिखा कर रखना चाहता हूँ। तो देखिए जिस वजह से आईओसी को मैं ऊपर की पोजीशन में रखा तो देखिए कोल इंडिया का था 10.49 और आईओसी की बात करें इसका DIVIDEND यील्ड ऑलमोस्ट 10.80 के आसपास। तो अगर हम बात करें आईओसी इंडियन ऑयल, तो देखिए इंडियन ऑयल के ऊपर ऐसा नहीं कि ये डेट फ्री कंपनी है। मैं आपको इसके बारे में भी थोड़ा दिखा के रखना चाहता हूँ कि इन्वेस्ट करने से पहले चाहे DIVIDEND पर्पस हो या रिटर्न पर्पस हो, ठीक है, आपका कंपनी को डेट कितना है, कर्जा कितना है, वो आपके दिमाग में जरूर होना चाहिए। तो कंपनी के ऊपर डेट दोस्तों बहुत ज़्यादा है, करीब करीब एक लाख दस हज़ार सात सौ अट्ठानबे करोड़ का डेट है। कैश की बात करें उसके अकॉर्डिंग कैश काफ़ी कम है, लगभग आठ सौ बिरासी करोड़ के आसपास कंपनी के पास इन हैंड कैश है, मतलब कैपिटल है आज की डेट में यूज़ करने के लिए। तो जिस वजह से यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है। सेल्स ग्रोथ की बात करें, प्रॉफिट ग्रोथ की बात करें, काफ़ी ठीक ठाक है। प्रॉफिट ग्रोथ थोड़ा सा कम है, ऑलमोस्ट साढ़े दस, ग्यारह परसेंट के आसपास, बट सेल्स ग्रोथ कंपनी का काफ़ी ठीक ठाक है। बाकी बात करें R O C R O E company का ठीक ठाक है। प्रमोटर होल्डिंग मतलब गवर्नमेंट के पास भी ऑलमोस्ट 51.5% का स्टेक है, वो भी ठीक ठाक है। एक ही इसमें दिक्कत वाली बात कि कंपनी के ऊपर डेट बहुत ज़्यादा है, मतलब कर्जा बहुत ज़्यादा है, तो जिस वजह से I guess कि यहाँ पे थोड़ा बहुत रिस्क फैक्टर जरूर बन सकता है। बाकी देखिए आप समझदार हो, इन्वेस्ट करना ना करना आपके ऊपर है। मैं बस आपको यहाँ पे सजेस्ट कर रहा हूँ कि ये सारे शेयर जो कि अच्छा DIVIDEND देता है। अब बात करेंगे दोस्तों लास्ट जो हमारे लिस्ट में टॉप टू लिस्ट में है, नाम गेस कीजिए, चलिए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपने सही गेस कर लिया तो उसका कमेंट मैं पिन कर दूंगा। तो दूसरा पोजीशन पे जो हमारे लिस्ट में शेयर है जिसका नाम है हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, इसके अंदर भी गवर्नमेंट का बहुत बड़ा स्टेक है, बट गवर्नमेंट को छोड़ के इसका मेन प्रमोटर कुछ और है, नाम अभी नहीं बोलूँगा क्योंकि वो फर्स्ट पोजीशन पे बिलोंग करता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हिंदुस्तान जिंक की बात करें, लास्ट डे दो परसेंट ऊपर जाके क्लोजिंग दिया।
एक महीने की बात करें एकदम फ्लैट, कोई बहुत बड़ा रिटर्न नहीं। छः महीने की बात करें सात आठ परसेंट का रिटर्न दिया। एक साल की बात करें दस साढ़े दस परसेंट डाउन। पाँच साल की बात करें शेयर ऑलमोस्ट फ्लैट देखने को मिला। मैक्सिमम रिटर्न की बात करें तो ऑफकोर्स यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी ऊपर नीच करते करते, बट काफ़ी स्लो रिटर्न। बट इसका DIVIDEND यील्ड अगर आप देखोगे दोस्तों आपका दिमाग घूम जाएगा। बीस परसेंट के ऊपर इसका DIVIDEND यील्ड है, twenty point eight one percent का DIVIDEND यील्ड। और ऐसा नहीं कि कोई छोटा कंपनी है, एक लाख बत्तीस हज़ार करोड़ के ऊपर एक बहुत बड़ा जायंट कंपनी है। तो बेसिकली कंपनी हिंदुस्तान जिंक मतलब मेटल सेक्टर की कंपनी है। अब बात करेंगे इसके ऊपर दोस्तों कर्जा बहुत ज़्यादा है। कर्जे से भी ज़्यादा यहाँ पे मतलब बुरी बात यह है कि कंपनी की जो शेयर्स है वो ज़्यादा प्लेज है, मतलब गिरवी रखा शेयर है। मैं आपको एक बार दिखा के रखना चाहता हूँ। कर्जा तो खैर ठीक ठाक है, मतलब मैनेजेबल है, तीन हज़ार एक सौ तीन करोड़, उसके अकॉर्डिंग कंपनी के पास कैश भी अवेलेबल ठीक ठाक है। बट इसके साथ साथ मैं आपको एक बार दिखा के रखना चाहता हूँ कि कंपनी के पास आ, कितना गिरवी रखा शेयर है। तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि देखिए कंपनी की जो प्रोमोटर्स है उनके पास टोटल 64.92 परसेंट का स्टेक है। उसके अंदर मतलब ये जो 62 सॉरी 64.92 परसेंट का स्टेक है, इसके अंदर प्लेज शेयर ये ज़्यादातर आप देखिए 87.59 परसेंट, मतलब ज़्यादातर जो शेयर है गिरवी रखा हुआ शेयर है, तो जिस वजह से थोड़ा बहुत रिस्क फैक्टर जरूर है। अब देखिए कंपनी इतना अच्छा DIVIDEND दे रहा है तो यहाँ पे बहुत सारे जो हमने देखा इन्वेस्टर्स अट्रैक्ट होकर इन्वेस्ट कर देते हैं, ठीक है। तो आप इन्वेस्ट करने से पहले अच्छे से स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही दोस्तों आप जाके इन्वेस्ट करना, ठीक है। अब पहले वाले नंबर पे चलेंगे, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आप सबको सजेस्ट भी करूँगा कि देखिए आपके दिमाग में अगर कोई न्यू यहाँ पे ऐसा कुछ नेम हो सकता है कि मैं भूल गया, छूट गया, तो आया है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके वो भी बता देना। हमारे लिस्ट में पहली पोजीशन पे है वेदांता लिमिटेड। तो वेदांता लिमिटेड शेयर दोस्तों इसको तो DIVIDEND किंग से नाम से जाना जाता है। इसका DIVIDEND यील्ड आप देख सकते हो पच्चीस परसेंट के ऊपर है। लास्ट फाइनेंशियल मतलब फाइनेंशियल ट्वेंटी थ्री में हमने देखा पाँच पाँच बार DIVIDEND दिया, जहाँ पे कंपनी एक बार DIVIDEND देने में हालत ख़राब हो जाता है। वेदांता ने पाँच पाँच बार, वो भी कोई छोटे मोटे DIVIDEND नहीं, बड़े बड़े DIVIDEND. लास्ट टाइम भी हमने देखा साढ़े बीस रुपये का DIVIDEND दिया था अपने शेयर होल्डर के लिए। बट वेदांता लिमिटेड की शेयर्स की बात करें, यहाँ पे बहुत सारे दिक्कत है। एक तो बहुत बड़ा दिक्कत यह है कि कंपनी को डेट बहुत ज़्यादा है, कर्जे की बोझ के ऊपर कंपनी खड़ा है, उसके साथ साथ उसके अकॉर्डिंग कैश भी कंपनी के पास अवेलेबल ठीक ठाक नहीं है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट दिक्कत है, एक तो कंपनी के प्रमोटर के पास लगभग सेवेंटी परसेंट का स्टेक है, ये कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं। बात यही जो सेवेंटी परसेंट स्टेक है उनमें दोस्तों ऑलमोस्ट ninety nine point nine nine percent यानी पकड़ लीजिए हंड्रेड परसेंट शेयर जो कि यहाँ पे प्लेज शेयर है, मतलब गिरवी रखा गया शेयर है। तो जिस वजह से हो सकता है कंपनी अच्छा DIVIDEND दे, पर इसको देख के एकदम से अट्रैक्ट मत होना। इन्वेस्ट करने से पहले अच्छे से समझिए, सोचिए, उसके बारे में एनालाइज कीजिए, उसके बाद देखिए इन्वेस्ट करना ना करना आपके ऊपर है। बाकी दोस्तों कोई सवाल है कमेंट के थ्रू पूछ सकते हो। फिलहाल इस वीडियो के यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।